हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं chapter number second additional question bank discuss करेंगे। चैप्टर नंबर हमारा सेकंड है EQUATION. EQUATION का ADDITIONAL QUESTION BANK वैसे तो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन इलेवंथ एमसीक्यू से लेकर ट्वेंटी फोर एमसीक्यू तक हमने डिस्कस नहीं किए थे। कुछ स्टूडेंट की कमेंट आई थी कि सर उनको भी डिस्कस कीजिए, हमसे सॉल्व नहीं हो पा रहे। डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। आइए देखिए गाइस, इलेवंथ एमसीक्यू देखिए, यहाँ पर इलेवंथ एमसीक्यू में दिया हुआ है मुझे x प्लस अंडर रूट में twelve p minus x upon में x minus under root twelve p minus x is equal to under root p plus one under root p minus one. अब गाइस देखिए, हम इसको ऑप्शन के थ्रू सोल्व करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन ही मैं सबसे पहले पुट करके देख लेता हूँ। तो गाइस देखिए, x के प्लेस पर क्या पुट करना होगा मुझे, थ्री पी। आइए पुट करते हैं। तो गाइस देखिए, मैंने थ्री पी पुट किया x के प्लेस पर। x के प्लेस पर यदि हमने थ्री पी पुट किया है तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा यहाँ पर मेरा three p plus under root में गाइस देखिए यहाँ पर twelve p minus three p कितना बचेगा, नाइन पी। और नाइन पी को यदि गाइस मैं रूट से बाहर निकालता हूँ तो मेरा कितना आ जाएगा, थ्री अंडर रूट में पी। क्योंकि गाइस देखिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नाइन का मैं रूट्स बाहर निकाल सकता हूँ, पी को बाहर नहीं निकाल सकता। क्लियर है? तो अंडर रूट में पी अवेलेबल रहेगा एज इट इज. अब गाइस देखिए यहाँ पर कितना है, थ्री पी प्लस, यहाँ से गाइस देख सकते हैं आप कितना हो जाएगा यहाँ पर, फिर अगेन वही कंडीशन होगी नाइन, नाइन को मैं क्या कर सकता हूँ, थ्री लिख सकता हूँ रूट से बाहर, और ये कितना हो जाएगा रूट में p is equal to guys देखिए कितना है, रूट पी प्लस वन और रूट पी माइनस वन। आइए गाइस देखिए थ्री यहाँ से कॉमन लेते हैं तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, थ्री कॉमन ले लीजिए आप, थ्री यहाँ से भी कॉमन ले लीजिए। अब गाइस देखिए पी को मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर, देखिए मैं आपको साइड में करके दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए पी को मैं क्या लिख सकता हूँ, अंडर रूट पी इंटू में अंडर रूट पी, क्लियर है, इज इक्वल टू मेरा पी होता है। क्योंकि गाइस देखिए अंडर रूट को हम क्या लिख सकते हैं, पी की power one by two into में पी की पावर वन बाई टू। और गाइस देखिए जब बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, one by two plus one by two. तो गाइस देखिए कितना हो गया, एलसीएम लीजिए टू और one plus one is equal to two by two cancel, तो पी की power one is equal to कितना होता है मेरा पी। क्लियर है? तो गाइस देखिए मैं यहाँ से क्या करता हूँ, थ्री को कॉमन ले लेता हूँ और पी को क्या लिख लेता हूँ, अंडर रूट पी इंटू में अंडर रूट पी, और प्लस का कितना बचेगा under root p, divided by three common ले लीजिए। अगेन पी को क्या लिखिए आप, अंडर रूट पी इंटू में अंडर रूट पी, और प्लस का कितना हो जाएगा root p is equal to guys देखिए root p plus one divided by root p minus one. तो गाइस देखिए थ्री से थ्री कैंसिल, आप यहाँ से क्या करिए रूट पी को कॉमन ले लीजिए। रूट पी हम कॉमन लेते हैं तो कितना बचेगा यहाँ से, root p plus one divided by root p minus one. Clear है गाइस? देखिए यहाँ पर कितना था, ये माइनस का था, सॉरी बाय मिस्टेक प्लस का साइन लगा, ये माइनस था। क्लियर? तो गाइस देखिए यहाँ पर भी कितना था, रूट पी प्लस वन, और ये कितना हो गया हमारा रूट पी माइनस वन। तो गाइस देखिए दोनों साइड मेरी इक्वल आ रही है, तो हमारा ए ऑप्शन ही क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। आगे हमें चेक करने की ही रिक्वायरमेंट नहीं है, आप चाहें तो चेक करके भी देख सकते हैं।
आइए ट्वेल्व देख लेते हैं। ट्वेल्व देखिए, ट्वेल्व में भी गाइस हमें रूट फाइंड आउट करने हैं। यहाँ पर दिया हुआ है वन प्लस एक्स की पावर है two by three plus one minus x की power two by three is equal to four और ब्रैकेट में दिया हुआ है देखिए वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री। देखिएगा इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम क्या करेंगे यहाँ पे फोर को सेपरेट कर लेंगे। अब फोर को मुझे सेपरेट करना है तो गाइस देखिए मुझे इससे डिवाइड करना होगा यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे right hand side and left hand side दोनों साइड हम क्या करेंगे यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री से। तो गाइस देखिए यहाँ पर इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ तो इसको मैं सीधा लिख सकता हूँ वन प्लस एक्स की पावर टू बाई थ्री और मुझे डिवाइड करना है, डिवाइड किससे करना है गाइस देखिए यहाँ पर पावर है वन बाई थ्री और वन माइनस एक्स स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर गाइस देखिए वन प्लस एक्स और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ वन माइनस एक्स और कंप्लीट की पावर कितनी है one by three one by three plus guys देखिए अभी कितना हो जाएगा वन माइनस एक्स की power two by three divided by one plus x की पावर वन बाई थ्री और वन माइनस एक्स की power one by three. Clear है गाइस, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा मेरा फोर, क्योंकि जब अपॉन में इससे डिवाइड करूँगा तो ये कैंसिल हो जाएगा। आइए आगे सॉल्व कर लेते हैं। तो गाइस देखिए आगे हम सॉल्व कर सकते हैं इसको। अब गाइस देखिए यहाँ कितना है वन प्लस एक्स और यहाँ भी कितना है वन प्लस एक्स। मैंने आपको बताया था बेस सेम है और डिवाइड में है तो पावर किसमें हो जाएगी माइनस में। तो गाइस देखिए मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ यहाँ पर वन प्लस एक्स की पावर कितनी है टू बाई थ्री, ये ऊपर जाएगी कितनी हो जाएगी माइनस का one by three divided by one minus x की power one by three plus अब हम माइनस के साथ कंपेयर कर सकते हैं तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा ये वन माइनस एक्स की पावर टू बाई थ्री, इसको ऊपर ले जाइए माइनस का वन बाई थ्री और डिवाइडेड बाई कितना होगा वन प्लस एक्स की power one by three is equal to four. Clear है। अब गाइस देखिए टू बाई थ्री में से मैं माइनस करता हूँ वन बाई थ्री को तो मेरा कितना बचेगा वन बाई थ्री। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ वन प्लस एक्स की power one by three divided by one minus x की power one by three plus इसको भी एज इट इज लिख सकते हैं वन माइनस एक्स की पावर वन बाई थ्री और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ वन प्लस एक्स की power one by three is equal to four. अब गाइज आप देख सकते हैं यहाँ से ये चीज़ क्या हो गई, यहाँ पर मेरी हो गई वन प्लस एक्स और divided by one minus x complete की power one by three plus one minus x और वन प्लस एक्स कंप्लीट की power one by three is equal to four. Guys देखिए ये यहाँ से क्वेश्चन नंबर नाइन क्रिएट्स हो गया है मेरा। हमने जो क्वेश्चन नंबर नाइन को डिस्कस किया था ADDITIONAL QUESTION BANK के, आप क्या करिए one plus x divided by one minus x is equal to a मान लीजिए, तो ये कितना हो जाएगा मेरा वन माइनस एक्स अपॉन में वन प्लस एक्स कितना हो जाएगा वन अपॉन ए। क्लियर है, या आप वाई भी मान सकते हैं जेड भी मान सकते हैं, जो आपका मन करे वो मानिए। तो गाइस देखिए कितना हो गया ए की power one by three plus one upon a की power one by three is equal to four.
आइए क्यूब ऑन बोथ साइड करिए। क्यूब ऑन बोथ साइड क्यों कर रहे हैं, रीजन आपको बता चुका हूँ स्टार्टिंग में भी, क्योंकि हमें यहाँ से जो है थ्री को जो है कट ऑफ करना है। तो गाइस देखिए क्यूब ऑन बोथ साइड करता हूँ तो यहाँ पर मेरा फॉर्मूला क्या हो जाता है, दोनों साइड क्यूब कर लीजिए। तो गाइस देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैं इसको लिख सकता हूँ ए की क्यूब यानी ए आएगा, क्योंकि इंटू में थ्री करूँगा तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा। ये सब बातें अच्छे से हम डिस्कस कर चुके हैं जब स्टार्टिंग के टेंथ एम सी क्यू हमने डिस्कस किए थे। तो गाइस देखिए कितना हो गया, वन अपॉन ए प्लस कितना हो जाएगा थ्री की power one upon three into में वन अपॉन ए की पावर वन बाई थ्री, और ब्रैकेट में गाइस देखिए कितना होता है ए की power one by three plus one upon A की power one by three is equal to four की क्यूब मेरी कितनी होती है सिक्सटी फोर। क्लियर है ये चीज़। तो गाइस देखिए कितना हो गया, A plus one upon A इससे कैंसिल हो जाएगा, प्लस का कितना बचेगा थ्री, और इस कंप्लीट के प्लेस पर गाइस देखिए इस कंप्लीट के प्लेस पर मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर लिख सकता हूँ। क्लियर है, क्योंकि गाइस देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू इज इक्वल टू कितनी है फोर, तो इंटू में फोर इज इक्वल टू कितना आ गया सिक्सटी फोर। तो गाइस देखिए यहाँ से A plus one upon A is equal to कितना आ जाए चार या बारह, इधर ले जाइए माइनस हो जाएगा तो कितना होगा फिफ्टी टू। अब गाइस हमें क्या करना, गाइस देखिए यहाँ पर हम A plus one upon A की वैल्यू निकाल चुके हैं, कितनी आई है हमारी फिफ्टी टू। तो गाइस देखिए ए मैंने किसको माना था यहाँ पर, मैं देखिए साइड में कर रहा हूँ, यहाँ ध्यान दीजिएगा किसको माना था गाइस देखिए one plus x divided by one minus x और प्लस वन अपॉन ए की वैल्यू मेरी कितनी थी गाइस देख सकते हैं आप one minus x divided by one plus x is equal to कितना आ गया फिफ्टी टू। आप इसको सोल्व कर लीजिए, यहाँ से एक्स की वैल्यू हम ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो गाइस देखिए एलसीएम लीजिए, एलसीएम लेता हूँ तो कितना आ जाएगा यहाँ से वन माइनस एक्स और ये कितना हो जाएगा वन प्लस एक्स। गाइस करिए तो कितना हो गया यहाँ पे वन प्लस एक्स का square plus one minus x का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हो गया फिफ्टी टू। क्लियर है, इस तरीके से आप इसको ईजिली सोल्व कर सकते हैं। आइए आगे सोल्व करते हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पर आगे सोल्व करने पर हमारा क्या आएगा देख लेते हैं गाइस, इसको ओपन कर लीजिए तो कितना हो जाएगा वन का स्क्वायर ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी यानी टू एक्स। और गाइस देखिए कितना है यहाँ पर प्लस का, इसको कर लीजिए वन का स्क्वायर वन प्लस एक्स का square minus two A B. Clear है, डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पर वन माइनस एक्स और कितना हो जाएगा हमारा one plus x is equal to fifty two. तो भाई देखिए इससे ये कैंसिल हो गया, यहाँ पर ये कितना हो गया एक और एक दो, तो गाइस देखिए कितना बचेगा टू और plus two x square divided by one minus x और one plus x is equal to fifty two. आप क्या करिएगा गाइस देखिए यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए, टू कॉमन लेता हूँ तो गाइस देखिए कितना बचेगा यहाँ से वन प्लस एक्स का square divided by one minus x और one plus x is equal to fifty two.
आइए आगे सॉल्व करिएगा इस देखिए ये कितना हो जाएगा यहाँ पर टू वन प्लस का x square is equal to मैं कितना कह सकता हूँ फिफ्टी टू ब्रैकेट में वन माइनस एक्स का स्क्वायर, क्योंकि वन माइनस एक्स के स्क्वायर को ही हम क्या लिखते हैं वन प्लस एक्स और वन माइनस एक्स। तो भाई देखिए कितना हो गया two plus two x square is equal to fifty two minus fifty two x square. Clear है। अब गाइस देखिए फिफ्टी टू एक्स स्क्वायर हो गया यहाँ पर। तो गाइस आप क्या करिए इसको इधर ले जाइए, इसको इधर ले जाइए। तो गाइस देखिए यहाँ पर ये कितना हो जाएगा मेरा, सिंपल सा मैं कह सकता हूँ ये हो जाएगा मेरा फिफ्टी फोर एक्स स्क्वायर, क्योंकि इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा और ये टू इधर जाके माइनस का, तो इज इक्वल टू फिफ्टी। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई fifty divided by fifty four. Clear है। आप क्या करिए अब एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लिए। तो गाइस देखिए एक्स इज इक्वल टू यहाँ पर कितना आ जाएगा मेरा अंडर रूट में twenty five divided by twenty seven, क्योंकि हम टू से कैंसिल कर सकते हैं, टू से कैंसिल करता हूँ तो कितना होगा ट्वेंटी फाइव से कैंसिल हो जाएगा और ये ट्वेंटी सेवन से। तो गाइस देखिए रूट से बाहर निकालते हैं तो कितना आएगा प्लस माइनस का फाइव डिवाइडेड बाय, गाइस देखिए सत्ताईस को हम कैसे बाहर निकाल सकते हैं, यहाँ पर सत्ताईस को मैं क्या लिख सकता हूँ गाइस देखिए नाइन इंटू में थ्री लिख सकता हूँ, तो देखिए कितना होगा थ्री रूट थ्री। आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो गाइस देखिए आपका ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है। आइए थर्टीन एमसीक्यू देखते हैं। देखिए थर्टीन, थर्टीन में गाइस यहाँ पर हमारे पास जो EQUATION अवेलेबल है वो है two x plus one, two x plus three, x minus one, x minus two is equal to one fifty. Clear है। हमें इसके रूट्स जो है फाइंड आउट करने हैं। रूट्स हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं आइए देखते हैं। तो गाइस देखिए सबसे पहले आप क्या करिए इनके आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो गाइस देखिए मैं यहाँ पर कैसे कर रहा हूँ, टू एक्स प्लस वन की हम कर लेते हैं एक्स माइनस वन के साथ और टू एक्स प्लस थ्री की हम कर लेते हैं एक्स माइनस टू के साथ, इज इक्वल टू कितना हो गया वन फिफ्टी। आइए तो गाइस देखिए हम यहाँ पर इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना हो जाएगा मेरा two x square minus two x plus x minus का वन। इन दो की मल्टीप्लाई करते हैं तो गाइस देखिए कितना आएगा यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर माइनस का four x plus three x minus six is equal to one fifty. Clear है। बेसिक कैलकुलेशन है ये आपको क्लियर होनी चाहिए। आइए आगे देखिएगा इसको एज इट इज नोट करिए कितना हो गया टू एक्स स्क्वायर। अब गाइस देखिए माइनस का टू एक्स प्लस का एक्स कितना बचेगा यहाँ पर माइनस एक्स माइनस वन। इसको कर लीजिए कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। यहाँ से गाइस करिए देखिए माइनस का फोर एक्स प्लस का थ्री एक्स कितना हो जाएगा माइनस का x minus six is equal to one fifty. अब आप अगेन क्या करिए इनके आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, या गाइस देखिए यहाँ पर मेरे पास कितना है टू एक्स माइनस वन, यहाँ पर भी टू एक्स माइनस वन है, यहाँ माइनस वन है, यहाँ माइनस सिक्स है। तो आप क्या करिए कुछ ऐसा करिए कि हम इसको एक्स मान सकें। तो गाइस देखिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर कितना है माइनस का सिक्स, तो गाइस देखिए यहाँ पर माइनस सिक्स को हम लिख लेंगे माइनस वन माइनस फाइव। तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा two x square minus x minus one और ब्रैकेट में कितना हो जाएगा two x square minus x minus one और माइनस फाइव। क्योंकि भाई देखिए अभी भी तो ये मेरा कितना आएगा सिक्स ही आएगा ना, माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं is equal to one fifty. तो अब आप क्या करिए, लेट एज्यूम कर लीजिए यहाँ पर two x square minus x minus one is equal to a. Clear है? आइए तो गाइस देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये तो ए हो गया और ब्रैकेट में कितना हो जाएगा इस देखिए ए माइनस का five is equal to one fifty. तो गाइस देखिए कितना हो गया, ए स्क्वायर माइनस का five a minus one fifty is equal to zero, क्योंकि इधर आएगा तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, माइनस में। अब वन फिफ्टी का हमें इस तरीके से फैक्टर करने की माइनस करने पर कितना आना चाहिए, फाइव। तो आइए देख लेते हैं, यहाँ पर फैक्टर करिए साइड में वन फिफ्टी। तो गाइस देखिए टू से कैंसिल करिए, पहले कितना आ जाएगा सेवेंटी फाइव, फिर आप फाइव से कैंसिल कर लीजिए कितना आ जाएगा फिफ्टीन, थ्री से कैंसिल करिए फाइव, फाइव से कैंसिल करिए वन। तो गाइस देखिए पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, फिफ्टीन में से मैं टेन माइनस करता हूँ तो मेरा कितना आएगा फाइव, और मुझे चाहिए भी कितना था फाइव। तो देखिए कितना हो गया a square minus fifteen minus ten a minus का one fifty is equal to zero. तो गाइस देखिए ए स्क्वायर माइनस का फिफ्टीन ए प्लस का ten a minus one fifty is equal to zero. A common ले लीजिए कितना बचेगा ए माइनस का फिफ्टीन, यहाँ से गाइस देखिए प्लस का टेन कॉमन ले लीजिए कितना बचेगा ए माइनस का fifteen is equal to zero. तो ए की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टेन और ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी फिफ्टीन। क्लियर है? अब गाइस देखिए हमारी ए की वैल्यू आ चुकी है तो हम यहाँ से एक्स की वैल्यू ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। गाइस देखिए ए की वैल्यू कितनी आई है यहाँ पर फिफ्टीन, तो आप क्या करिए ए हमने क्या माना था two x square minus x minus one is equal to fifteen रखिए। तो गाइस देखिए यहाँ से कितना आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स इधर जाएगा या प्लस का हो जाएगा, या आप इसको इधर ले जाइए कितना हो गया माइनस का sixteen is equal to zero, क्योंकि फिफ्टीन को आप इधर लेकर आइए तो फिफ्टीन माइनस का वन है ऑलरेडी, माइनस माइनस प्लस का कितना हो गया सिक्सटीन। आइए अब गाइस देखिए इसकी इससे मल्टीप्लाई करते हैं कितना आएगा थर्टी टू के इस तरीके से फैक्टर करने माइनस करने पर कितना है वन। आइए देख लेते हैं, तो भाई यहाँ पर कर लेता हूँ मैं थर्टी टू के फैक्टर। तो भाई देखिए यहाँ पर कितना हो गया सोलह एट, यहाँ पे करिए फिर कितना आ गया फोर, और भाई देखिए टू से करिए टू और टू से कैंसिल करिए कितना होगा वन। तो भाई देखिए यहाँ पर कितना हो गया दो दूनी चार। तो गाइस देखिए यहाँ पर हम अब जो हमने फैक्टर किए इस तरीके से हम इसके रूट्स फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो हम क्या करेंगे फॉर्मूले का यूज करेंगे। फॉर्मूला क्या है यहाँ पर मेरा x is equal to minus का p plus minus under root में b square minus four a c divided by two a. आइए पुट कर लेते हैं। तो गाइस देखिए पुट करता हूँ तो यहाँ पर कितना है माइनस ऑलरेडी माइनस का वन, ये कितना हो जाएगा प्लस माइनस अंडर रूट में वन का square minus four into two into guys देखिए कितना है माइनस का sixteen divided by two into two. तो यहाँ पर सॉल्यूशन करके कितना आ रहा है मेरा वन प्लस माइनस रूट में one twenty nine divided by four. तो गाइस देखिए इसको आपका सेटिस्फाई करेगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अब गाइस देखिए यहाँ पर हमारे पास ए की वैल्यू माइनस टेन भी है, तो हम इसको भी पुट करके देख लेते हैं। तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा two x square minus x minus one is equal to minus का टेन, तो ये कितना आ जाएगा two x square minus x प्लस का nine is equal to zero. तो गाइस देखिए यहाँ से जो मेरे रूट्स निकल के आएंगे वो आएंगे कितने आएंगे गाइस देखिए वन प्लस माइनस रूट में one minus seventy two divided by four. अब गाइस देखिए जो यहाँ पर इसकी वैल्यू आ रही है ना मेरी b square minus four a c, ये आप देख सकते हैं यहाँ से गाइस स्मॉलर देन आ रही है जीरो से, क्योंकि माइनस में, और आपको पता है यदि मेरी लेस देन जीरो है तो वो क्या होते हैं इमेजिनरी रूट्स होते हैं, तो हम इसके थ्रू तो रूट्स फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो इसलिए मेरा यही ऑप्शन क्या होगा करेक्ट आंसर होगा, और ऑप्शन ए इसको सेटिस्फाई करेगा। आप, आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्लियर है गाइस? फोर्टीन एम सी क्यू आप यहाँ पर खुद करेंगे, सेम एम सी क्यू है, बिल्कुल सेम, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। हो सकता है वहाँ पर भी इमेजिनरी रूट्स क्रिएट्स हो और हो सकता है ना हो, ना होंगे नहीं होंगे तो वहाँ पर कितने रूट्स होंगे फिर दो होंगे। क्लियर है? फिर भी आपको कोई डाउट आता है तो आप नीचे comment box में कमेंट करके बता सकते हैं। आइए फिफ्टीन एम सी क्यू देखते हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पर फिफ्टीन एम सी क्यू में जो हमारे से पूछा है, फिफ्टीन एम सी क्यू में हमारे पास गिवन है z plus under root z is equal to six by twenty five. Option A available है one by five, option B available है टू बाई फाइव, ऑप्शन सी है वन बाई ट्वेंटी फाइव और ऑप्शन डी अवेलेबल है टू बाई ट्वेंटी फाइव। अब गाइस देखिए यहाँ पर आप क्या करिए, जेड के प्लेस पर ऑप्शन को पुट करिए, जो भी ऑप्शन आपको सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव देगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आइए पुट करके देखते हैं गाइस। देखिए वन को पुट करता हूँ तो नहीं होगा। गाइस देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी को भी हम पुट करते हैं तो मेरा सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव नहीं आएगा, क्योंकि अपॉन में कितना आना चाहिए ट्वेंटी फाइव, और गाइस यदि हम फाइव पुट कर देते हैं तो ट्वेंटी फाइव हमारा किसी भी तरीके से नहीं आएगा। क्लियर है? आइए ऑप्शन सी को पुट करके देखते हैं। तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा, जेड के प्लेस पर one by twenty five plus one upon twenty five का रूट फाइंड आउट करते हैं तो कितना आ जाएगा one upon five is equal to हमें कितना चाहिए सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव। आइए एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेते हैं तो गाइस देखिए कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो वन प्लस फाइव फाइव जो कितने होते हैं मेरे ट्वेंटी फाइव, तो प्लस कितना हो गया five is equal to six by twenty five. तो गाइस देखिए ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल सिंपल वे में आप इस तरीके से इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। आइए सिक्सटीन देखते हैं। सिक्सटीन में मेरे पास अवेलेबल है जेड की power ten minus thirty three Z की power five plus thirty two is equal to zero. किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं गाइस देखिए घबराने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप क्या करिए यहाँ पर लेट कर लीजिए, लेट जेड की power five is equal to x. Clear है? तो गाइस देखिए यहाँ पर जेड की पावर टेन थी तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ फाइव इंटू टू, ये कितना हो जाएगा माइनस थर्टी थ्री जेड की power five plus thirty two is equal to zero. अब जेड की पावर फाइव के प्लेस पर मैं एक्स पुट कर सकता हूँ तो ये कितना हो जाएगा देखिए एक्स का स्क्वायर, क्योंकि इस कंप्लीट के प्लेस पर क्या पुट हो गया x, minus thirty three x plus thirty two is equal to zero. आइए थर्टी टू के इस तरीके से फैक्टर करने की प्लस करने पर कितना आना चाहिए थर्टी थ्री। तो गाइस देखिए यहाँ पर हम सिंपल सा क्या करते हैं, तो बत्तीस से कम बत्तीस हमारे कितने होते हैं, बत्तीस प्लस वन करता हूँ तो मेरा कितना जाएगा गाइस देखिए थर्टी थ्री आ जाएगा, यानी thirty two plus one is equal to thirty three. तो देखिए कितना हो गया x square minus thirty two plus one x plus का thirty two is equal to zero. तो भाई देखिए यहाँ से कितना हो गया एक्स स्क्वायर माइनस का thirty two x minus x plus का thirty two is equal to zero. Common ले लीजिए, एक्स कॉमन लेता हूँ तो कितना हो जाएगा एक्स माइनस थर्टी टू। यहाँ से आप क्या करिए माइनस का वन कॉमन लीजिए तो ये कितना हो जाएगा एक्स माइनस थर्टी टू। तो भाई देखिए एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया वन और एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारा थर्टी टू। क्लियर है। वैल्यू किसकी चाहिए हमें, जेड की वैल्यू चाहिए। तो गाइस देखिए जेड की वैल्यू हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, यहाँ पर जेड की power five is equal to कितना था एक्स, और एक्स की वैल्यू ये कितनी आई है मेरी वन। तो गाइस देखिए जेड की power five is equal to one, और मैंने आपको बताया था पावर यदि हम दूसरी साइड लेते हैं तो उसका रेसिप्रोकल होकर आती है। तो जेड की पावर कितनी हो जाएगी, z is equal to one की पावर वन बाई फाइव, और वन की पावर कितनी भी हो वन ही आता है। तो गाइस देखिए जेड की वैल्यू एक तो वन आ गई, सेकंड वैल्यू फाइंड आउट करिए कितनी हो जाएगी गाइस। देखिए जेड की power five is equal to thirty two है, पावर रेसिप्रोकल होकर आएगी इधर, तो मैं क्या लिख सकता हूँ z is equal to two की पावर फाइव इंटू में ये पावर रेसिप्रोकल होकर आएगी कितनी हो गई वन बाई फाइव। तो गाइस देखिए फाइव से five cancel, z is equal to कितना आ गया टू। तो गाइस देखिए इसके एक रूट्स होगा वन और एक रूट्स कितना होगा टू। आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा। आपका ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्लियर है। आइए सेवनटीन देखिए, आप नोट्स करना चाहें तो इनको नोट्स कर सकते हैं। सेवनटीन देखिए, सेवनटीन में क्या कहा इनने, अंडर रूट में टू जेड प्लस वन प्लस का under root three z plus four is equal to कितना आना चाहिए हमारा सेवन। ऑप्शन ए हमारे पास अवेलेबल है वन, ऑप्शन बी है टू, ऑप्शन सी थ्री और ऑप्शन डी फोर। तो गाइस देखिए सिंपल सा आप क्या करिए, यहाँ पर जेड के प्लेस पर ऑप्शन को पुट करिए, जो भी ऑप्शन आपको इज इक्वल टू सेवन देगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो गाइस देखिए वन पुट करता हूँ तो कितना हो जाएगा थ्री, थ्री हमारा रूट से बाहर नहीं आएगा। गाइस यहाँ पर देखिए कितना होगा वन पुट करने पर तीन और चार सात। तो गाइस देखिए फर्स्ट ऑप्शन तो मेरा हो नहीं सकता, सेकंड ऑप्शन को पुट करिए, दो दूनी चार और एक कितना हो जाएगा गाइस देखिए यहाँ पर पाँच होगा, सेकंड भी नहीं होगा मेरा। थर्ड देखिए यहाँ पर तीन दूनी छः और एक सात, तो सी भी नहीं हो सकता। डी को पुट करिएगा गाइस देखिए डी को पुट करता हूँ तो कितना हो जाएगा यहाँ पर two into four plus one plus में three into four plus four is equal to कितना आना चाहिए सेवन। तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा चार दूनी आठ और एक नौ प्लस अंडर रूट में गाइस देखिए चार तिया बारह और चार सोलह। तो गाइस देखिए नाइन का रूट कितना होता है थ्री प्लस सिक्सटीन का रूट्स कितना होता है मेरा फोर, तो इज इक्वल टू कितना आ रहा है गाइस देख सकते हैं आप सेवन। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है, बिल्कुल सिंपल एमसीक्यू थे। आइए एटीन देखते हैं गाइस। देखिए एटीन में मुझे दिया हुआ है यहाँ पर अंडर रूट में x square minus nine x plus का एटीन plus under root में x square plus two x minus का fifteen is equal to under root में x square minus four x plus three. कैसे सोल्व कर सकते हैं गाइस? देखिए इसको भी हम ऑप्शन के थ्रू सोल्व करेंगे। ऑप्शन ए मेरे पास जो है वो अवेलेबल है थ्री और टू प्लस माइनस रूट, गाइस इसको आप क्या करिए यहाँ पर टू रूट नाइन्टी वन करिए, यहाँ पर ये टू रूट नाइन्टी वन होगा, नाइन्टी फोर नहीं है, divided by three. Option B available है two plus minus root ninety four divided by three. Option C available है फोर और माइनस का एट बाई थ्री, और ऑप्शन डी अवेलेबल है थ्री फोर माइनस का एट बाई थ्री। क्लियर है गाइस? फर्स्ट ऑप्शन को आप करेक्ट कर लीजिएगा, आपके मॉड्यूल में जो ये मिस प्रिंट है यहाँ पर होगा two plus minus two under root में नाइन्टी वन डिवाइडेड बाय थ्री। आइए तो भाई देखिए सबसे पहले आप क्या करिए यहाँ पे ऑप्शन को उठाकर पुट करिए, जो भी ऑप्शन आपका right hand side and left hand side both are equal देगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आइए पुट करके देखते हैं। तो गाइस सबसे पहले ए ऑप्शन को पुट करता हूँ, तो ए ऑप्शन में मेरे पास दो रूट्स अवेलेबल हैं, तो आप क्या करिए सबसे पहले थ्री को पुट करिए। आइए तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा यहाँ पर अंडर रूट में थ्री का स्क्वायर करते हैं कितना आएगा नाइन प्लस नाइन इंटू में कितना थ्री प्लस का एटीन प्लस गाइस देखिए यहाँ पर भी थ्री को पुट करिए, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा nine plus two into three minus का fifteen is equal to guys देखिए यहाँ पर थ्री को पुट करिए कितना हो गया nine minus four into three plus का थ्री। क्लियर है? तो गाइस देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये कितना हो गया, यहाँ पर आप इसको कैंसिल कर लीजिए, कैंसिल करते हैं तो गाइस देखिए कितना हो गया तीन तिया नौ, तो ये कितना हो गया गाइस नौ तिया सत्ताईस, और गाइस देखिए अट्ठारह और नौ सत्ताईस, तो ये कितना हो गया जीरो प्लस गाइस देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन दूनी छः और नौ छः पंद्रह, पंद्रह माइनस पंद्रह जीरो, और गाइस देखिए यहाँ पर कितना हो गया चार दिया बारह और नौ तीन बारह, तो यहाँ पर भी कितना हो गया जीरो। तो गाइस देखिए zero is equal to zero आ रहा है, यानी हमारा थ्री तो होगा ही होगा। अब स्टूडेंट्स को क्या होता है ना, यहाँ पर स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर हम इसको कैसे पुट करके देखें। गाइस इसको आप पुट ही मत करिए, यहाँ पर क्यों पुट मत करिए, देखिए ये तो कंफर्म हो गया हमारे पास ऑप्शन में जो भी ऑप्शन हमारा करेक्ट है उसमें थ्री होगा। देखिए बी में नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता हमारा, सी में नहीं है ये भी नहीं हो सकता। अब गाइस देखिए डी में थ्री अवेलेबल है लेकिन फोर भी है, लेकिन यहाँ फोर नहीं है, तो आप क्या करिए फोर को पुट करके देख लीजिए। फोर यदि राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों इक्वल देता है तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट होगा, अदरवाइज फिर ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। आइए पुट करके देख लेते हैं। तो भाई देखिए मैं फोर को पुट करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा चार चौक सोलह माइनस नाइन इंटू में फोर प्लस का एटीन प्लस गाइस देखिए यहाँ पर कितना हो गया चार चौक सोलह plus two into four minus का फिफ्टीन इज इक्वल टू चार चौक कितने हो गए यहाँ पर सोलह माइनस का फोर इंटू फोर प्लस का थ्री। आइए तो भाई देखिए कितना हो जाएगा यहाँ से सोलह और यहाँ पर सोलह प्लस अट्ठारह कितने हो गए कर लीजिए सोलह प्लस अट्ठारह थर्टी फोर और माइनस का कितना हो जाएगा देखिए नौ चौक छत्तीस।
प्लस गाइस देखिए यहाँ पर भी सोलह प्लस कितने हो जाएंगे यहाँ पर चार दूनी आठ। तो गाइस देखिए कितना हो गया ट्वेंटी फोर माइनस का fifteen is equal to guys देख सकते हैं आप यहाँ पर भी सोलह और तीन कितने हो जाएंगे यहाँ पर मेरा उन्नीस और माइनस कितना सोलह। क्लियर है, आइए सोल्व कर लेते हैं। तो गाइस देखिए अंडर रूट में कितना आ जाएगा माइनस का टू प्लस गाइस देखिए ट्वेंटी फोर में से आप माइनस करिए किसको फिफ्टीन को। तो गाइस देखिए यहाँ पर कितना आ गया nine is equal to nineteen में से सिक्सटीन माइनस करिए कितना आ जाएगा रूट में थ्री। तो आप गाइस देख सकते हैं दोनों साइड हमारी यहाँ पर इक्वल नहीं आ रही। तो ऑप्शन डी भी हमारा क्या होगा इनकरेक्ट आंसर होगा, तो हमारा ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। गाइस देखिए थोड़े ऑप्शन कभी-कभी क्या होते हैं ना कॉम्प्लिकेट होते हैं, लेकिन हम उनको इजी वे में कंप्लीट सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम डायरेक्ट हमने सॉल्व कर लिया, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। यदि मैं इसको लेके बैठता तो यहाँ पर डेफिनेटली मुझे प्रॉब्लम आती सॉल्व करने में, लेकिन मैंने जो आपको ट्रिक बताई है आप उसको फॉलो करते हुए ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। हमें ये कंफर्म हो गया यहाँ पर ऑप्शन ए को पुट करते हैं कि थ्री तो होगा ही होगा। अब दो ऑप्शन में थ्री नहीं है तो ना तो ये हो सकता ना ये हो सकता। डेफिनेटली बात है कि डी होगा या ए होगा। अब डी में हमारे पास फोर भी अवेलेबल है, हम फोर पुट करके देख लेते हैं। फोर पुट करने पर हमारी इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट आंसर होगा, ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। क्लियर हुआ होगा? फिर भी क्लियर नहीं हुआ है तो नीचे comment box में कमेंट करके बताइए, डेफिनेटली आपका सॉल्यूशन हम प्रोवाइड कराएंगे कुछ ना कुछ। आइए 19 देखते हैं। 19 में गाइस मेरे पास जो इक्वेशन अवेलेबल है अंडर रूट में y square plus four y minus का ट्वेंटी वन प्लस रूट में y square minus y minus six is equal to under root में दिया हुआ है सिक्स वाई स्क्वायर माइनस का five y minus thirty nine. Option A available है two three five by three. Option B available है गाइस देखिए टू थ्री और माइनस का five by three. Option C available है माइनस का टू माइनस का थ्री और five by three. Option D है हमारे पास माइनस का टू माइनस का थ्री माइनस का फाइव बाई थ्री। गाइस देखिए इसको भी हम यहाँ पर ऑप्शन के थ्रू सॉल्व करेंगे। ऑप्शन के थ्रू कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो गाइस देखिए सबसे पहले हम ए ऑप्शन को पुट करते हैं। ए ऑप्शन को मैं जैसे ही पुट करूंगा मुझे क्लैरिफिकेशन आ जाएगी कि हमारा कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो सकता है। आइए तो सबसे पहले टू को पुट करते हैं। टू पुट करता हूँ तो गाइस देखिए कितना हो जाएगा four plus four into two minus twenty one plus का गाइस यहाँ पर भी कितना हो जाएगा फोर माइनस का टू माइनस का सिक्स इज इक्वल टू गाइस देखिए six into four minus five into two minus का थर्टी नाइन। क्लियर है? तो गाइस देखिए इसको सॉल्व करने पर मेरा कितना आ रहा है अंडर रूट में माइनस नाइन और प्लस ये कितना हो जाएगा रूट, यदि हम इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा माइनस का four is equal to under root में आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव।
क्लियर है गाइस? देखिए थोड़ी देर के लिए हम माइनस को इग्नोर करते हैं तो ये कितना आ गया three plus two is equal to twenty five का कितना होता है फाइव। तो गाइस देखिए यहाँ पर five is equal to five आ रहा है मेरा। तो right hand side and left hand side both are equal. तो गाइस देखिए ये तो कंफर्म हो गया कि ऑप्शन में टू तो होगा ही होगा। अब गाइस देखिए ऑप्शन में टू कहाँ कहाँ अवेलेबल है, एक ऑप्शन ए में और एक ऑप्शन बी में। तो गाइस देखिए यहाँ से मुझे क्या कंफर्म हो गया, ऑप्शन सी भी मेरा करेक्ट नहीं हो सकता और ऑप्शन डी भी मेरा करेक्ट नहीं हो सकता। तो ऑप्शन ए या तो हमारा ऑप्शन करेक्ट आंसर है या ऑप्शन बी है। आइए थ्री को पुट करके देखते हैं गाइस। देखिए थ्री को पुट करता हूँ तो यहाँ पर कितना हो जाएगा अंडर रूट में तीन तिया नौ प्लस चार तिया बारह और माइनस का ट्वेंटी वन प्लस गाइस देखिए यहाँ पर भी कितना हो गया तीन तिया नौ माइनस का three minus six is equal to guys देखिए तीन तिया नौ और नाइन के इंटू सिक्स कर लीजिएगा, नाइन इंटू सिक्स करते हैं तो हमारा कितना होता है फिफ्टी फोर माइनस का पाँच तिया पंद्रह माइनस थर्टी नाइन। आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो गाइस देखिए इसको सॉल्व करने पर यहाँ पर गाइस देखिए ट्वेल्व प्लस नाइन कितने हो गए twenty one, twenty one minus twenty one zero plus zero. तो गाइस देखिए क्योंकि सिक्स और थ्री कितने हो गए नाइन, नाइन में से नाइन जाएंगे जीरो। गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पर fifteen minus thirty nine minus का फिफ्टीन कितने हो गए फिफ्टी फोर, तो ये भी कितना हो गया जीरो। तो zero is equal to zero. अब गाइस देखिए ये भी कंफर्म हो गया कि हमारा थ्री भी होगा ही होगा। अब गाइस हमें चेक और सिर्फ और चेक क्या करना है, यहाँ पर फाइव बाई थ्री को चेक करना है कि माइनस का होगा या प्लस का होगा। तो हम क्या करते हैं प्लस का पुट करके देख लेते हैं, यदि हमारी दोनों साइड इक्वल देता है तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट है, अदरवाइज हमारा ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। आइए चेक कर लेते हैं। तो गाइस देखिए रूट में आप पुट करिए, यहाँ पर कितना हो जाएगा, रूट में पुट करते हैं तो गाइस देखिए फाइव बाई थ्री का स्क्वायर यानी पच्चीस divided by nine plus four into में फाइव बाई थ्री माइनस का ट्वेंटी वन प्लस रूट में गाइस देखिए करते हैं तो कितना हो जाएगा फाइव बाई यहाँ पर नाइन माइनस का फाइव बाई थ्री और गाइस यहाँ पर minus six is equal to guys देखिए सिक्स इंटू में कितना हो जाएगा twenty five by nine minus का five into five by three और माइनस का थर्टी नाइन। आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो गाइस देखिए आप क्या करिए यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेता हूँ तो कितना आएगा नाइन, यहाँ से ट्वेंटी फाइव प्लस गाइस देखिए कितना हो गया पाँच चौक बीस और यहाँ पर तीन तिया नौ तो कितना हो जाएगा साठ माइनस का ट्वेंटी वन और प्लस का गाइस देखिए यहाँ से भी एलसीएम लेके कितना आ जाएगा यहाँ पर नाइन। तो गाइस देखिए यहाँ से कितना हो गया ट्वेंटी फाइव और ये कितना हो जाएगा माइनस का पंद्रह और माइनस का गाइस देखिए कितना हो गया फिफ्टी फोर। अब गाइस देखिए यहाँ से हमें लग रहा है यहाँ पर अंडर रूट में गाइस देखिए कितना हो गया माइनस का फोर्टी फोर बाई नाइन और यहाँ से कितना हो गया गाइस देखिए अंडर रूट में सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई नाइन। तो गाइस देखिए हमें यहीं से क्लियर हो गया एक माइनस में एक प्लस में यहाँ से डज नॉट इक्वल टू है।
क्लियर है? क्योंकि गाइस देखिए माइनस में ना आई जो है अंडर रूट में कोई भी डिजिट माइनस में हो तो वो डिफाइन नहीं होती। अब स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर यहाँ भी तो माइनस में था, आपने यहाँ पे इग्नोर क्यों किया? गाइस देखिए माइनस यहाँ पर हर जगह था, इस पर भी माइनस था, इसमें भी, इसमें भी, तो मैंने यहाँ पर आपसे कह दिया कि जस्ट इग्नोर इट। लेकिन भाई यहाँ पर ये जो डिजिट है यहाँ पर ये प्लस में और ये माइनस में, कहाँ तक हम इग्नोर करेंगे, नहीं कर सकते। क्लियर है? आपने आयोटा का नाम सुना होगा, आई क्लास ट्वेल्थ में आपके पास मैथ्स होगी, इलेवेंथ में तो आपको पता होगा आयोटा। जब अंडर रूट में माइनस आ जाता है तो हम आयोटा का यूज करते हैं। तो भाई यहाँ पर हम इसको सोल्व कर सकते थे, लेकिन हम इसको सोल्व नहीं कर सकते। क्लियर है? तो गाइस देखिए आपका ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्लियर?